जैंक प्रेशर कुकर खाने के लिए कुछ भी नहीं है क्या करें राजा जी के पास जाकर पूछते हैं क्या कर जमीनदार के पास आकर उजोर्ण आकाल के वज़े से हम बहुत तकलिफ उठा रहे हैं हमारे पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है हम आपके शरन आये हैं आप ही हमें सहारा दें क्याकर बिंती करने लगे जमीनदार ने अपनी तिजोरी में से पैसे निकाल कर उन सब लोगों में बांटा ये सुनकर दूसरे गाउं से भी लोग आने लगे जमीनदार का असिस्टेंट काला सरकार यूँ सब को दान करते गए तो हमें भी कुछ नहीं बचेगा और हमें भी फिर उनकी तरह मांगना पड़ेगा इसलिए जरा सोच समझ कर दान करें यूँ उसने सला दिया अरे काला जो हमारे पास है हम दान कर रहे हैं अगर खतम हो गया तो भगवान कोई न कोई मार्थ दिखाएगा तुम चिंता ना करो जो आते हैं उन्हें मना ना करो और जो है वो बांट दो यूँ दान करते करते उनकी संपती समाप्त हो गई उसकी हवेली भी गई फिर भी लोग साहता के लिए उनके पास आते रहे हुजूर अब क्या करें मना किया था पर आप माने नहीं सब कुछ बांट दिया अब हमारा भी वही हाल है पर लोग अब भी यहां आते हैं इनका भूग कैसे मिटाएं मेरे समझ में नहीं आता क्या करें समझ में नहीं आता हुजूर चिंता ना करो काला कल मेरे माबाप के याद में अन्नदान का दिन है पहले उसका प्रभंद करो क्या देखूं सरकार अपने पास एक बोरी चावल भी नहीं बचा लोग हजारों की संख्या में आई हुए हैं इतने लोगों के लिए खाना बनाना कोई खेल तो नहीं है मैं भी सोच रहा हूँ की आपके पास नौकरी छोड़ दूँ काला जल्द बाजी में कोई निरने ना लेना दो दिन ठहरो बाद में छोड़ देना तब काला अपने मन में दो दिन में क्या होने वाला है आसमान से तो रुपे बरसने वाले नहीं है जो था सब तो बांट दिया देखते हैं क्या करता है जमीनदार जंगल में गया वहाँ एक सादू से मिला कईये जमीनदार जी कैसे आना हुआ हमने आपके बारे में बहुत कुछ सुना है हम देख रहे हैं कि आप लोगों के लिए कितना तकलीफ उठा रहे हैं चाहिए आपको क्या चाहिए स्वामी जी कल गाव वालों को अनदान करना है मेरे पास कुछ नहीं बचा आप ही मेरा मार्ग दर्शन करें तो स्वामी जी ने एक magical pressure cooker को रक्त किया बेटा ये एक जादूवी pressure cooker है तुम इसे जितना बड़ा करना चाहते हो ये हो जाएगा जमींदार उसे लेकर गाव लोटा गाव में एक जगा उसे रक्त कर हे जादूवी pressure cooker मेरे गाव वालों की भूक मिटे उतना भोजन आकाल में जूच सकें उतना धन बरसाओ ऐसा मांगा यूँ कहते ही वो बहुत विराट कुकर में बदल गी ना बड़ा कि लोग भी उसके साम पर साथ हो रही थी काला ये देख हैरान हो गया अरे भई काला बाद में फुरसत से हैरान हो जाना पहले लोगों में बांटो कहते ही काला ने अपने आपको संभाला और उस भोजन को ट्रक में भर कर लोगों में बांटने लगा दूसरे ओर सोना हीरा जावरात की बारिश हो भगवानी ने खुश रखे, कहकर दुआ देने लगे इतना सारा खाना, सोना और जवरात को देखकर काला के मन में लालच हुई इसे किसी तरह चुराना होगा इसा उसने सोचा, उस रात को धीरे से कुकर को ले जाने की कोशिश की उसे चूते ही जोर का जटका लगा और वो दूर जाकर उचलकर गिरा यूँ गिरे पड़े काला के पास जमिनदार ने जाकर काला तुमने गलच सोच के साथ उसे उठाने की कोशिश की इसलिए जटका लगा, अब तुमें ठीक होना हो तो उसी से मिलने वाले चिकन खाओ जल्दी ठीक हो जाओगे कहकर कुकर में से एक चिकन पीस उठाकर उसे खिलाया, उसे खाकर काला ठीक हो गया सौरी सरकार, मैं आपकी नेकी को समझ नहीं सका मुझे माफ कीजिए इतने साल आपके साथ रहा फिर भी आपकी अच्छाई को मैं सीख नहीं पाया अबसे मैं भी आप ही की तरह मेरे से जो अच्छा काम होगा वो करते हुआ आप ही के पास काम करता रहूँगा यू विंति की अच्छी बात है काला हम लोगों की भलाई करेंगे तो अपनी भी भलाई होगी डबल डेकर बस वेदा नगर नाम के गौँ में कन्ना लाल नाम का एक धन्वान रहता था वो बहुत कंजूस था और लोग उसे कंजूस लाल ही बुलाते थे उसका बेटा मंगा लाल तो बुरी लतों के बंडार था एक दिन कन्ना लाल बेटे तुम्हें जुआ शराब ऐसी कोई भी लत नहीं है कहकर जूट बोलकर मैंने एक शादी का रिष्टा तै किया है कम से कम शादी होने तक उन सबसे दूर रहो अब बाद में तुम्हारी मर्जी लड़की वाले खूब पैसे वाले हैं हमें कल ही शादी के लिए बारात लेकर जाना है तुम तुरंट जाकर सस्ते में किसी बस का इंतजाम करके आओ यू मंगा लाल बाबुल नाम के एक बस ड्रेवर से जा मिला देखो भईया परसो हम रतनपूर्थ बारात लेकर जा रहे हैं मैं तुम्हें 10,000 रुपे ही दूँगा मन्जूर है 10,000? 10,000 क्यों सर? 5,000 ही दीजिए बहुत है एक बस नहीं दो बस लेकर आओंगा एक में डीजल आप भर देना दूसरे का मैं देख लूँगा ठीक है बाद में बारात में जाने के लिए सब तयार हुए तो उनके सामने एक डबल डेकर बस आकर रुखी सर, देखा? दो बस दिखाई दे रहे हैं ना? चलिए चलिए, सारा बस आप ही का है जहां मर्जी बैठिये यूँ बस जाकर एक पेट्रोल पमपर रुखी इतने में कन्ना लाल का फोन बजा हाँ, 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 हम निकल चुके हैं जी हाँ, हाँ, बस हम वक्त से पहले ही पहुंच जाएंगे आप चिंता ना करें सर, डीजल भर दिया है उसे दस हजार रुपे दे दीजिए क्या? डीजल का दस हजार? आप डीजल के पैसे भरने के लिए मान गए थे न सर आप दीजिए, देर हुई तो मूरत निकल जाएगी चलो चलो बाद में बस जंगल के रास्ते से जाने लगी ये क्या, हाइवे में ना जाकर जंगल के रास्ते से जा रहे हो ये शौटकट है सर, इस रास्ते से गए तो दस अजार रुपे बच जाएगे क्योंकि सौ किलोमेटर बच जाएगा सर, वरना डीजल का और खर्च हो जाएगा ठीक है, यूँ जाने लगे तो रास्ते के बीचो बीच एक बड़ा सा पेड़ दिखाई दिया बाबुल बस रोक कर, सर, यहाँ पेड़ है, यह दूसरे रास्ते से जाता हूँ, पर फासला जरा दूर होगा अरे लगता है तेरे वज़े से शादी में देर हो जाएगी, कुछ करो यूँ बस दूसरे रस्ते से जाने लगी, तो एक तालाब में बस उतर गई, सब ड़कर, बाप रे, अरे बचाओ, बचाओ, कहकर चिल्लाने लगे अरे चिल्ला क्यों रहे हो, कहा था ना, कि ये शौर्टकट है, अब शौर्टकट में तो ये सब होगा ही, चुपचा बैठे रहो बाद में बस एक पहाड के किनारे से जा रहे ही थी, धीरे धीरे, सब डर कर, अरे ये क्या, लगता है, बस खाई में गिर जाएगी, कहकर चिल्लाने लगे अरे कोई चिलाए ना, और ना ही कोई हिले, वरना बैलेंस डूल कर, हम खाई में गिर जाएंगे बगवान, तुम ही हमारा बेड़ा पार करा दो, अरे मौर्ख, तुम खुद ही बस को यहाँ ले आए, और अब बगवान से प्रारत ना करते हो, जल्दी चलो इतने में कना लाल का फोन फिर बजा, उसे उठा कर, जी हाँ हाँ, रास्ते में ही है, बस पहुंश रहे हैं, कहे कर, उसने फोन काट दिया बाद में, एक बड़ा सा हाई टेंशन पॉल बस के रास्ते में आ गया कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है, उस पॉल के बीच में से इब बस को निकाल दूँगा, पर मुझे शक है कि कहीं उसको च्छट टच ना कर जाए, हे भगवान, किसी तरह मेरे बस को उस खंबे के पार करा दो कमीने, अगर वो टच हुआ तो हम सब जल कर राक हो जाएंगे, देर हो तो हो, कोई बात नहीं, जान है तो जहां है, कोई और रास्ता हो तो देख लो, पीछे मुड़ो, यूँ चलते चलते, बस एक जगह जाकर रुख गई सर लगता है कि डीजल खतम हो गया है, हाँ, दस अजार रुपे दीजे, मैं जाकर डीजल ले आता हूँ, अरे इस जंगल में पेट्रोल पंप कहा होगा, कहकर पैसे दिए, अब मैं क्या जानू, आप जितना जानते हैं, मैं भी उतना ही जानता हूँ, यूँ ढुनते हुए जाना होगा, कहकर चला गया, वे उसके लिए कई घंटे इंतजार करने लगे, बाद में बाबुल एक डिबा डीजल लेकर वहाँ आया, उसे टंकी में भरा, आज तक मैंने किसी का खून नहीं किया है, लगता है तुम्हारा खून जरूर करूंगा, अब बस कहीं नहीं रु अब चलो, यू जा रहे थे कि सामने एक ओवर बिजाया, ये बस तेजी से जा रहा था, सब चिंता कर रहे थे और चिला रहे थे, अरे रुको रुको, बस उपर लगेगा, पर वो तेजी से बस को आगे ले गया, बस, बस का च्छत उड़ गया, यू किसी तरह बस शादी के मंड़ पर पहुंची, भाई साब, बहुत देर हो गई, माफ कीजिए, ये देखिए, इस ड्रैवर की वज़े से ही देर हुई है, चलिये चलिये अंदर चलते हैं, बेटा, बस देरी से लाकर तुमने बहुत अच्छा किया, नहीं तो मेरी बेटी की जिंदगी बरबाद हो हमें अभी अभी पता चला है कि इनका बेटा कितना निकम्मा है, क्यों रे कना लाल, हमारी संपती के लालच में बेटे की सारी बुराईयां हमसे छिपा कर शादी कराना चाते थे, कहकर सबने मिलकर कना लाल और उसके बेटे को खूब मारा सर, अब तो शादी कैंसल हो गई है न, तो दसजार रुपे दीजे, मैं डीजल डलवा कराता हूँ, बस बाप और बेटे दोनों बेहोश हो गए